तो यहाँ पर आप देख सकते हो हमाएं जो क्रिडिट काड का जो लिमिट है वो इंक्रीज हो चुका है यू फिन अप्ग्रेड़ेड़ टू अफोर लाग थर्टी तू थाउजन ओन यूर क्रिडिट का तो फिन्स आज के वीडियो में आपको बताऊंगा कि आप अपने HDFC क्रिडिट काड के लिमिट को कैसे बढ़ा सकते हैं मेरे को बैंक के तरफ से लिमिट इंक्रीज करने का ओफर आया हुआ है तो आज के वीडियो में मैं आपको live अपने credit card का limit जो है वो increase करके दिखाऊंगा और वीडियो के end में मैं अपना opinion भी जरूर शर करूँगा कि मैंने ऐसा क्या किया कि मेरे को credit card के limit है उसको increase करने का offer आया तो वीडियो अगर आपको काम की लगे तो वीडियो को like जरूर करिएगा चलिए वीडियो को शुरू करते हैं अब सबसे पहले आपको अपने HDFC के net bag in में login कर लेना है अब यहाँ पर देख सकते हो यहाँ पर आपके पस बहुत सारे option नजर आ रहे होंगे आपको यह cards वाला option देख रहे हो आपको इस card वाले section पर click कर देना है अब जैसी आपने card पर click किया आपके सामने वापस से एक नया interface आ जाएगा अब यहाँ पर आप देख सकते हो credit cards का option आपके सामने आ रहा होगा उसके जस नीचे आपके सामने account summary, transact, inquiry and request का option आप देख पारे होगे आपको यहाँ पर request पर click करना है ठीक है request पर जैसे ही आप click करोगे यहाँ पर आपके सामने वापस से बहुत सारे options आ जाएंगे इसमें आप देख सकते हो credit limit enhancement आपको दिख रहा होगा आपको इस credit limit enhancement पे click कर देना है अब यहाँ पर आप देख सकते हो select a card का आपको बोला जा रहा है तो आपको अपना card यहाँ पर select करने को कहा जा रहा है जिसका भी आप limit increase करना आप चाहते हो तो यहाँ पर आपको आपना credit card है उसको यहाँ से select कर लेना है अब यहाँ पे आप continue का option देख पारे होगे आपको यहाँ पे continue पे click कर देना है जैसे हमने continue पे click किया आप यहाँ पे देख सकते हो हमारा जो पुराना credit card का limit था वो 3,60,000 था और जो अभी हमें निया limit जो offer किया जा रहा है वो है 4,32,000 का तो यहाँ पे हमारे आपास option है यहाँ पे हम 3,60,000 से लेके 4,32,000 तक जितना भी limit चाहें वो अपना race करवा सकते हैं लेकिन यहाँ पे मैं पूरा limit यहाँ पे use करना चाहूँगा तो यहाँ पे मैं टाइप करूंगा 4,32,000 अब यहाँ पर आप देख सकते हो हमारे सामने continue का option का option आ रहा है, हम यहाँ पे continue पे click कर देना है, जैसे हमने continue पे click किया आप देख सकते हो वापस से हमारे पास option है back और confirm का तो यहां पर हमसे वापस से confirmation मांगा जा रहा है कि क्या आप sure हो कि आप इस चीज को बढ़ाना चाहते हो तो यहां पर confirm पर वापस से आपको click कर देना है तो जैसे हमने यहां पर confirm पर click किया आप देख सकते हूं हमारे समने एक message आ चुका है congratulations you have successfully submitted a request for credit card limit enhancement तो हमारा जो credit card का limit increase करने का request था वह submit हो चुका है आप चली जल्दी से हम चेक भी कर लेते हैं कि हमारे जो credit card का limit है वह increase हुआ है यह नहीं तो उसके लिए वापस हम इस cards वाले section में आना है और जैसे हमने यहां पर cards वाले section पर click किया आप यहां पर देख सकते हो you have been upgraded to a higher limit of 432, on your credit card number this तो हमारा जो credit card का limit है वह instantly बढ़ा भी दिया गया है यहां पर तो यहां पर limit increase करने का तरीका था वह बहुत ही जादा easy था so finally up time आता है मेरा experience करने का आपके साथ कि मैंने ऐसा क्या किया कि मेरा credit card का limit है वह 432,000 इन्हों ने कर दिया तो देखो यहां पर आपको दो चीज़ का ध्यान देना है सबसे पहला अपने credit card का जितना जादा use कर सकते हो उतना जादा use करो और दूसरा अपने credit card का जो bill है उसक तो अच्छी तरह से करो जादा फालतू भी नहीं खर्चे करने हैं उमीद करते हैं यह वीडियो आपके काम की रही होगी वीडियो काम की रही हो तो वीडियो को लाइक जरू करिएगा चैनल पर नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन दबाना तो बिलकुन भु जल्दी मिलते हैं इसी इंट्रेस्टिंग और इंफॉर्मेटिव वीडियो के साथ तिल देन टेक केर बाई बाई जैहें